Hello class seventh, welcome to Zenith Guru. मैं हूं nikkipandit और आज से हम शुरू करने जा रहे हैं अपना नया chapter, chapter number 11, that is light. Okay, तो सबसे पहले जो हमें चैप्टर का नाम दे रखा है ना लाइट, उसका मतलब समझते हैं। देखो, हमारे घरों में ना बहुत सारी लाइट्स लगी हुई है, येस और नो। बेसिकली ये क्या होती है? रोशनी। ठीक है, ये क्या होती है? रोशनी, जिसकी प्रेजेंस में हम बाकी सारी चीज़ें देख सकते हैं। अगर लाइट ही नहीं होगा तो रिफ्लेक्शन नहीं होगा, और अगर रिफ्लेक्शन नहीं होगा तो हम कोई भी चीज़ नहीं देख पाएंगे। तभी तो अंधेरे में हम किसी ऑब्जेक्ट को नहीं देख पाते। जैसे ही लाइट जलती है, जैसे ही लाइट ऑन होती है या फिर सन की रेज में हम बाकी की चीज़ों को देख पाते हैं, अंधेरे में कुछ भी नहीं देख पाते, राइट। तो बस लाइट के बारे में ही आज हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। एंड आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़ना है क्योंकि यही सेम चीज़ आपको एट्थ क्लास में भी पढ़ने को मिलेगा। ओके, सो पहले से ही अपना बेसिक और अपना बेस बहुत ज़्यादा मजबूत कर लो। स्टार्ट करें फिर ये चैप्टर। इसको हम NCERT line by line read करेंगे, हर एक लाइन का मतलब समझेंगे। ओके, एंड जो भी डाउट्स होंगे आपके, आप कमेंट करके पूछ सकते हो। क्लियर है स्टूडेंट्स? सो I hope कि आप सबको मेरी वॉइस आ रही होगी। Let's start today's class. You might have seen a beam of sunlight when it enter a room through a narrow opening or a hole. ये चीज़ आपने देखी होगी। सुबह के टाइम पे जैसे हम हल्का सा कर्टन हटाते हैं तो क्या होता है, सन की रेज आ रही होती है एंड वो जो बीम ऑफ लाइट है it's clearly visible to us, वो हमें दिखाई देती है। इवन उसमें जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं वो भी हमें नजर आते हैं कि किस तरीके से ऐसे उड़ रहे हैं, है कि नहीं है। You may have also seen beam of light from a headlamp of scooter, car and engines of a train. तो स्कूटर का आप देख लो, स्कूटी है, बाइक है, कार है, जब उसके हेडलाइट्स जलते हैं तो वो कैसे एक बीम की तरह आपको दिखाई देंगे, ठीक है। खास करके रात में जब आप देखोगे तो एक बिल्कुल बीम की तरह दिखाई देंगे, वहां पे आपको क्लियरली विजिबल होगा, या फिर फॉगी टाइम में भी आपको चीज़ नजर आएगी। Similarly, a beam of light can be seen from a torch. Yes, torch से भी आपको बीम ऑफ लाइट नजर आती है। लेकिन जो हमारे घरों में लाइट है, रोशनी उससे आती है, बट उससे बीम ऑफ लाइट नहीं आती। वो कैसी लाइट होती है? वो स्कैटर्ड लाइट होती है, सारे साइड कैसी होती है, फैली हुई होती है। देखो यहाँ पे क्या है, आपको ट्रेन दिखाया जा रहा है, ट्रेन की लाइट जल रही है और this is beam of light. ये जो है ये क्या है, this is called beam of light. Now You may have seen a beam of search light from a lighthouse or from an airport tower. What do these experiences suggest? तो ये सारे एक्सपीरियंस आपको क्या सजेस्ट कर रहे हैं बताइए फटाफट से। देखो एक तो ये है, इसको भी हम देखते हैं थोड़ी देर में। इस पिक्चर की बात करें, ये लाइट हाउस है, तो लाइट हाउस से देखो लाइट निकल रही है, पहले नैरो बीम थी और अब ये क्या हो रही है, धीरे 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 जितना दूर चला जाएगा उतना ज़्यादा वो स्कैटर्ड हो रहा है, उतना ज़्यादा वो फैल रहा है, है कि नहीं। इस पिक्चर की अगर हम बात करें तो इस पिक्चर में देखो टेबल पे कैंडल रख दिया और एक सिलेंड्रिकल रॉड से इस कैंडल को देखने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। अब देखो यहाँ से जो रोशनी है इसकी वो हमें यहाँ से दिखाई देगी, यस हमें दिखाई देगी, ये कैंडल जो है हमें विजिबल होगा। बट अगर हम इसको इस तरीके से टिल्ट कर दें तो क्या इसके बाद ये विजिबल होगा? सो आंसर है कि नहीं भैया, ये तो हमें विजिबल नहीं होगा, क्योंकि light travel in a straight line. Light जो ट्रैवल है, लाइट जो ट्रैवल करती है वो कहाँ पे करती है, एक स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है। एंड ये तो स्ट्रेट लाइन है तो यहाँ पे तो ट्रैवल कर जाएगी, बट अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पे क्या हो चुका है, वो बेंट हो चुका है, जिसकी वजह से लाइट ट्रैवल नहीं कर पाएगा और ये कैंडल हमें विजिबल नहीं होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं, ये हमारे आगे का टॉपिक था वैसे तो। Light travel along a straight line, देखो यही कह रहे हैं यहाँ पे, जो लाइट है वो स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है, जिगजैग पाथ फॉलो नहीं करती। Buju recall an activity he perform in class 6। In that activity he looked like this and look at the lighted candle first through a straight pipe. सबसे पहले उसने क्या देखा, उस स्ट्रेट पाइप के थ्रू उस कैंडल को देखा, ठीक है। And then through a bent pipe, फिर उसने बेंट पाइप के साथ कैंडल को देखा। Why was Buju not able to see the candle flame through a bent pipe? जब उसने स्ट्रेट पाइप से देखा कैंडल को तो वो क्लियरली विजिबल था, लेकिन जैसे ही उसने कैंडल को कर दिया बेंट, अब वो कैंडल विजिबल नहीं है, ठीक है। कैंडल को नहीं बेंड किया, उस जो सिलेंड्रिकल था उसके पास, ठीक है, रॉड जिससे वो देख रहा था उसने उसको बेंड कर दिया, तो फिर कैंडल नहीं विजिबल हो रहा था। This activity show that light travel along a straight line. ये हमें इसके बारे में बताता है कि देखो जो लाइट है वो कैसे ट्रैवल करती है, वो एक स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है, वो जिगजैग पाथ फॉलो नहीं करती है। How can we change the path of light? Do you know what happen when a light fall on a polished or a shiny surface?
तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि लाइट की डायरेक्शन को हम कैसे चेंज कर सकते हैं। तो क्या आंसर मिला, यहाँ पे क्या कहा गया है कि क्या आपको पॉलिश्ड सरफेस के बारे में पता है? अब देखो पॉलिश्ड सरफेस की खासियत क्या है। हमारे पास एक पॉलिश्ड सरफेस है, लेट्स सपोज कि this is mirror, mirror polished surface होता है, लाइट आएगी मिरर से टकराएगी और यहाँ से टकराने के बाद लाइट उसी एंगल से रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया हमने, लाइट के जो डायरेक्शन है उसको चेंज कर दिया, ठीक। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, ठीक है। स्टार्टिंग में क्या बताया था कि लाइट इज गुड, ठीक है, लेकिन जब तक हमें रिफ्लेक्शन नहीं होता हुआ नजर आएगा तब तक हमें कोई चीज़ नजर नहीं आएगी। इस वजह से हमें रोशनी में सारी चीज़ें दिखाई देती हैं और अंधेरे में हमें कुछ भी दिखाई नहीं देता। ऑल्दो जब बहुत सारी लाइट होती है तो भी हमारे पास हमारी सुंदर सुंदर आंखें हैं, जब लाइट नहीं होती तो भी हमारी सुंदर आंखें होती, बट हम चीज़ों को नहीं देख पाते क्योंकि वहाँ पे रिफ्लेक्शन नहीं हो रहा होता है, और रिफ्लेक्शन के लिए लाइट इज इंपॉर्टेंट, ठीक है, क्योंकि लाइट ही रिफ्लेक्शन करेगा। सो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के बारे में पढ़ते हैं। One way to change the directions of the light is to let it fall on a shiny surface. तो लाइट के डायरेक्शन को चेंज करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले उस लाइट को शाइनी सरफेस पे फॉल कराना पड़ेगा, जो भी मिरर का एग्जाम्पल दिया था मैंने। For example, a shining stainless steel plate or a shining steel spoon can change the direction of a light. तो यहाँ पे इन्होंने दूसरा एग्जाम्पल ले लिया, इन्होंने कहा है कि आप, अ, स्टील का प्लेट ले लो या फिर शाइनी स्पून ले सकते हो, वो भी क्या कर सकते हैं, उनका सरफेस बहुत ज़्यादा स्मूथ होगा तो वो भी क्या कर पाएंगे, लाइट के जो लाइट आएगी उसकी रेस को रिफ्लेक्ट कर पाएंगे, ठीक है, यहाँ पे रिफ्लेक्शन शो कर पाएंगे। The surface of the water can also act like a mirror and change the path of the light. जो वाटर की सरफेस है वो भी क्या होगी, वो भी एक प्लेन सरफेस की तरह एक्ट करेगी, लाइट उस पर आएगी और लाइट को वो क्या कर देगा, रिफ्लेक्ट कर देगा दूसरे डायरेक्शन में, ठीक। Have you ever seen the reflection of trees or a building in water? क्या कभी आपने ट्रीज और बिल्डिंग का रिफ्लेक्शन देखा है वाटर में? देखा होगा आपने, खुद का रिफ्लेक्शन देखा होगा वाटर में। जब तालाब है, ठीक है, लेक है कोई, आप उसमें पानी में झांकोगे तो आपको अपनी शक्ल नजर आएगी, राइट? आपको अपनी उसमें शक्ल नजर आएगी, अपना पूरा आपको इमेज नजर आएगा। ऐसे ही आसपास अगर पेड़ लगे होंगे तो पेड़ की इमेजेस बन जाएगी वाटर में, बिल्डिंग की इमेजेस बन जाएगी। क्यों? Just because of reflection. Rays I, water ने उसको क्या कर दिया, रिफ्लेक्ट कर दिया, because water act as a shiny and polished surface, ठीक। तो इसके बाद यहाँ पे देखो इस तरीके से, यहाँ पे क्या हो रहा है, ये पानी है, देखो बिल्कुल कैसे स्मूथ सा सरफेस लग रहा है, आसपास पेड़ पौधे हैं और उसका रिफ्लेक्शन हमको इसमें दिख रहा है, ठीक। इसमें कैसा इमेज मिलता है हमको, इसमें हमें रियल इमेज मिलता है, ठीक है, कैसा इमेज मिलता है हमको यहाँ पे? रियल इमेज मिलता है। एनी पॉलिश्ड और शाइनी सरफेस act as a mirror. कोई भी पॉलिश्ड और शाइनी सरफेस मिरर की तरह काम करता है। सी यहाँ पे बिल्कुल उसका क्या बन गया, इमेज बन गया। ठीक, what happen when light fall on a mirror? अब लाइट अगर मिरर पे फॉल होगी तो क्या होगा? You have learned in class 6 that a mirror change the direction of light that falls on it, and this change of direction by a mirror is called reflection of light. तो कह रहे हैं कि भैया देखो, आप क्लास 6 से पढ़ते हुए आ रहे हो कि मिरर का काम क्या होता है, लाइट को रिफ्लेक्ट कर देना, एंड that reflection क्या कहलाता है, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। ठीक है, क्लियर है? Can you recall the activity in which you got the light of a torch reflected from a mirror? Let us perform a similar activity. ठीक, अब इसी के जैसा हम एक एक्टिविटी कर लें। Activity 1.1, take a torch, cover it glass with a chart paper which has a three narrow slit as shown in figure 11.5. देखेंगे हम कि किस फिगर के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। Spread a sheet of, spread a sheet of, देखो ये यहाँ पे क्या कर रहा है, अपनी इमेज देख रहा है, तो आप भी अपनी इमेज पानी में इस तरीके से देख सकते हैं। टेक अ, इस तरीके से दिख रहा है, इसमें तीन नैरो होल्स है, तीन नैरो होल्स है, तो हमें यहाँ पे क्या दिख रही है, तीन रेज दिख रही है, एक दो तीन, टकराई, एक दो तीन, ये तीनों की तीनों यहाँ से क्या हो गई, रिफ्लेक्ट बैक हो गई, और इसका इमेज हमें इस मिरर में दिख रहा है। Chart paper on the smooth wooden board, fix a plane mirror strip vertically on the chart paper. Now direct the beam of light on the mirror from the torch with slits. तो यहाँ पे हमने नीचे चार्ट पेपर लगा दिया है, यहाँ पे मिरर है, अब इधर से लाइट आएगी तो हमें सारी की सारी बीम इस चार्ट पेपर पे नजर आएगी। देख रहे हो कि तीन रेज आई, तीनों रेज टकराई मिरर से और रिफ्लेक्ट बैक हो गई, और वहां पे भी हमको तीन रेज नजर आ रही हैं। जिस एंगल से टकराएंगी, जिस जो एंगल होगा उसको हम इंसिडेंट एंगल बोलते हैं, तो उसी एंगल से वो लाइट रिफ्लेक्ट हो जाएगी। So that light is called reflected ray. ठीक, clear? Place a torch in such a way that that light is seen along the chart paper on the board. Now adjust the position so that the light from the torch strike the plane mirror at an angle. ठीक है? Does the mirror change the direction of the light? What falls on it? Now move the torch slightly on either side. Do you find any change in the direction of reflected light? तो देखो डिपेंड करता है कि किस तरीके से कहाँ से लाइट आ रही है।
ठीक है, ऐसा नहीं है कि किसी भी एंगल से हम लाइट डालेंगे और सारा जो रिफ्लेक्टेड एंगल होगा वो सेम ही होगा, ऐसा नहीं है। जिस एंगल से आएगा उसी एंगल से रिफ्लेक्टेड रे चला जाएगा। ठीक है, क्लियर है इतना? नाउ अब पहेली के दिमाग में क्या आ रहा है? सो पहेली wants to know what make things visible to us. तो पहेली के अकॉर्डिंग कौन सी चीज है जिसकी वजह से हम सबको देख पाते हैं? Boojho think that objects are visible only when light reflect from them reaches our eyes. Do you agree with him? Yes. तो देखो, जब तक लाइट रिफ्लेक्ट नहीं होगी, हमारी आंखों तक नहीं आएगी, तब तक हमें वो चीज़ दिखाई नहीं देगी। अदरवाइज हमें अंधेरे में भी सारी चीज़ें दिखाई दे रही होती। ठीक है, अगर रिफ्लेक्शन नहीं होना होता तो। ठीक, सो डन दिस, यहाँ तक हमारा हो चुका है। Look into the mirror along the directions of the reflected light. तो आपको क्या देखना है? मिरर में देखना है, ठीक है, जहां से रिफ्लेक्टेड लाइट आ रही है। Do you see the slit in the mirror? Yes, and this is the image of slit. तो हमें क्या दिख रहा है यहाँ पे? स्लिट की इमेजेस दिख रही हैं। ये नजर आ रहा है आपको? हमें यहाँ पे क्या दिख रहा है? स्लिट की इमेजेस दिख रही है। This activity shows how light get reflected from a plane mirror. Let us play around with the image formed in the mirrors and know a little more about them. ठीक है, हम इसके बारे में थोड़ा और अच्छे से जान लेते हैं। So activity 11.2, Handle the lighted candle with the care. It is better if this activity is performed in the presence of a teacher or an elder person. ठीक है, तो क्यों? क्योंकि हम आग वाला काम कर रहे हैं, हम यहाँ पे कैंडल ले रहे हैं, it may be catches fire, तो हमें बहुत सावधानी से ये एक्सपेरिमेंट करना होगा। Now place the lighted candle in front of a plane mirror. अब उस जलती हुई कैंडल को हमें प्लेन मिरर के सामने रखना है। Try to see the flame of a candle in the mirror, और हमें मिरर में उस कैंडल का फ्लेम देखना है। ठीक है, is placed behind the mirror. The candle which appears behind the mirror is the image of the candle formed by the mirror. तो मिरर में जो इमेज बना है दैट इज कॉल्ड, उसको क्या बोलेंगे हम? जो मिरर में इमेज बना है वो कैसे बनेगा? मिरर के पीछे बनेगा, ऑफ कोर्स मिरर के अंदर बन रहा है ना, तो जितने दूरी पे रहेगा रियल में उतना ही मिरर के पीछे उसकी इमेज हमें बनती हुई नजर आएगी। ठीक है, तो this is called the image of the candle form by the mirror and the candle itself is the object. तो कैंडल क्या है? Candle act as a object.
Now move the candle in a different position in front of the mirror, observe the image in each case. तो देखो यहाँ पे हम क्या हो रहे हैं, पहले सामने सामने था, आप कैंडल रखो नहीं रखो, आप खुद शीशे के सामने खड़े हो जाओ, ठीक है, आप खुद शीशे के सामने खड़े हो जाओ। अब आपको क्या दिखेगा, आप सामने हो तो आपकी इमेज भी सामने है, ठीक है। आप राइट साइड आ गए तो आपकी इमेज भी राइट साइड आ जाएगी, आप लेफ्ट साइड आ गए तो आपकी इमेज भी लेफ्ट साइड आ जाएगी मिरर में, ठीक है। लेकिन हल्का सा वेरिएशन क्या होता है, वहां पे मिरर पे बनता है लेटरल इन्वर्जन। क्या बनता है मिरर में? लेटरल इन्वर्जन बनता है। अभी लेटरल इन्वर्जन क्या है, आपने कभी सोचा है? आपका लेफ्ट मिरर का लेफ्ट नहीं होता, आपका राइट मिरर का राइट नहीं होता, आपका टॉप मिरर का टॉप होता है, ठीक है। मतलब जो अगर आप अपना लेफ्ट हैंड ऐसे रेज करोगे तो मिरर के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, वो उसका राइट हैंड हो जाएगा। अगर आपने राइट हैंड रेज किया तो मिरर की इमेज कैसी हो जाएगी, आपको लेफ्ट हैंड रेज होते हुए नजर आएगा। तो यहाँ पे डिफरेंस, यहाँ पे क्या होता है, थोड़ा सा डिफरेंस होता है, ठीक। So this is the image of the candle in a plane mirror. तो कैंडल में ऐसा हमें कुछ डिफरेंस तो नजर आएगा नहीं। नाउ अब देखो बूझो के दिमाग में क्या आ रहा है। बूझो क्या कहना चाहता है? Boojho noted in his notebook, is it, uh, is it not surprising that my image is of the same size as me whether the mirror is small or the large. अब बूझो कह रहा है कि यार अगर मिरर हम छोटा लेंगे चाहे बड़ा लेंगे उससे फर्क नहीं पड़ता, हम जैसे हैं मिरर में हमें वैसा ही दिखता है, ठीक है। अगर हम बहुत पतले हैं तो मिरर में हम बहुत पतले दिखेंगे, अगर हम बहुत हेल्दी हैं तो मिरर में हम बहुत ज़्यादा हेल्दी नजर आएंगे। चाहे छोटा मिरर ले लो चाहे बड़ा मिरर, मिरर ले लो, उससे फर्क नहीं पड़ता, ठीक। Was the image upright in each case? No. Did the flame appear on the top of the candle as the object? Yes. Such an image is called erect. इस इमेज को क्या कहते हैं हम? इरेक्ट इमेज कहते हैं, जो मिरर पे बनती है। An image formed by the plane mirror is erect and the same size as the object. ठीक है, इरेक्ट होता है। कैसा होता है? इरेक्ट होता है, ठीक, अपसाइड डाउन नहीं होता, मतलब हमारा टॉप उसका टॉप, ठीक है, पर हमारा लेफ्ट उसका right. Now place a vertical screen behind the mirror. ठीक है, now place a vertical screen behind the mirror, try to obtain the image of candle on this screen. Can you get the image on the screen? Now place the screen in front of the mirror. Can you get the image on the screen now? You will find that the image of the candle, देखो स्क्रीन पे जो इमेज बनेगी ना वो रियल इमेज बनेगी, ठीक है, रियल एंड इन्वर्टेड। और जो मिरर में इमेज बनती है वो कैसी बनती है? इरेक्ट एंड वर्चुअल। ये चीज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। So looking image in a plane mirror, तो देखो यहाँ पे हमने रखा तो इसकी इमेज हमें यहीं पे नजर आएगी, ठीक।
Now cannot be obtained on the screen in either case. What about the distance from the image from mirror? Let us perform another activity. तो देखो यहाँ पे डिस्टेंस का इन्होंने रोल बताया है। Activity 11.3, take a cheese board, uh, sorry, take a chess board. आपको क्या करना है, एक चेस बोर्ड ले लेना है। If a chess board is not available, draw on a chart paper 64 8 into 8 square of the equal size, draw a thick line of the middle of the paper, fix a plane. मतलब एक चेस बोर्ड जैसा ही आपको बना लेना है अगर आपके पास चेस बोर्ड नहीं है तो। Vertically on the line, place any small object such as the pencil, sharpener at the boundaries of the third square, counting from the mirror. तो मिरर के पीछे भी थर्ड स्क्वायर पे ही आपको इमेज देखने के लिए मिलेगा। Note the position of the image. ठीक है, आप पहले अपने ऑब्जेक्ट का पोजीशन देखो। ऑब्जेक्ट का मतलब जिसका हम इमेज बनाने जा रहे हैं, इमेज जो हमें मिरर में दिखाई देगा। ठीक है, so note the position of the image. Now shift the object to the boundary. ठीक है, now shift the object to the boundary of the fourth square. Again note the position of image. Did you find any relation between the distance of the image from the mirror and that of the object in front of it? Let's see. देखो, देखो यहाँ पे क्या हो रहा है। मैं इसको अगर इमेज को, अ, एक काम करते हैं, इसको यहाँ से हटाते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे चेक करो कि आपने कहाँ पे ऑब्जेक्ट को रखा हुआ है और आपका इमेज कहाँ पे बन रहा है। सो फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड पे आपने यहाँ पे रखा है, फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड। तो यहाँ पे भी आपको इमेज थर्ड पे ही बनती हुई नजर आएगी। मतलब जितना दूर आप मिरर से रहोगे, जितना दूर मिरर से ऑब्जेक्ट रहेगा, मिरर के पीछे उतना ही दूर इमेज का फॉर्मेशन होगा। क्लियर है? Now locating image in a plane mirror. Paheli made a notebook in her, uh, Paheli made a note in her notebook. Okay, अब पहेली ने कुछ नोट बनाए। देखो बूझो और पहेली बहुत इंटरेस्ट ले रहे हैं, है ना, वो बहुत ज्यादा नोट्स बना रहे हैं और हमसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो मतलब हमको भी अच्छे से पढ़ना पड़ेगा ना, तभी तो हम इसका आंसर कर पाएंगे। क्या कह रहे हैं ये? Paheli made a note in her notebook. In a plane mirror the image is formed behind the mirror. Of course plane mirror में इमेज कहाँ बनती है? मिरर के पीछे बनती है। इट इज इरेक्ट, और जैसे कि सेम साइज होता है, and it is at the same distance from the mirror as the object is in front of it. तो इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं इरेक्ट। ठीक है, जो हमारा सेम साइज है वही सेम साइज बनाएगा, जितने डिस्टेंस पे हम खड़े हैं मिरर के पीछे वो उतने ही डिस्टेंस पे इमेज का फॉर्मेशन करेगा। अगर ऐसा हो रहा है मतलब उसको क्या बोलेंगे हम? इरेक्ट बोलेंगे। ठीक है, क्या बोलेंगे उसको हम? इरेक्ट बोलेंगे।
Now you will find that the you will find that image at the same distance behind the mirror as the object in the front of it. Now verify this by placing an object anywhere on the chart paper. अब आप देखो इसको बार-बार, अ, ऑब्जेक्ट को किसी डिस्टेंस पे रख के आप ये चेक कर सकते हो। हो सकता है कि एक बार में गलती हो जाए, हो सकता है कि दो बार में गलती हो जाए, पर चार बार, पांच बार, दस बार आप जब प्रैक्टिस करोगे, जब आप इमेज को, जब आप ऑब्जेक्ट को रख के देखोगे और इमेज की पोजीशन देखोगे, then you will get to know कि जितना मिरर से हम दूर खड़े होंगे या फिर जितना मिरर से ऑब्जेक्ट दूर रहेगा, मिरर के पीछे ही उतने ही पीछे उस ऑब्जेक्ट का इमेज बनेगा। दैट इज क्लियर। ठीक है, ये प्लेन मिरर के लिए एप्लीकेबल होता है। ओके, नाउ राइट और लेफ्ट। चलो अब इसके बारे में जरा बात करते हैं, ये राइट और लेफ्ट क्या है। When you see your image in a plane mirror, जब आप अपने इमेज को प्लेन मिरर में देखते हो, it exactly like you. Have you ever noticed that there is one interesting difference between, uh, you and your image in the mirror? Let us find out. तो मैं ये चीज़ आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि what is the difference between you and your image. ठीक है, वो क्या हो जाता है, लिटरल इन्वर्जन हो जाता है। नाउ यू एक्चुअली नो कि what is the literal inversion. आपका लेफ्ट मिरर का राइट, आपका राइट मिरर का लेफ्ट। ठीक है, activity 11.7, stand in the front of the plane mirror and look at your image. Raise your hand, raise your left hand. तो आप अपना लेफ्ट हैंड रेज करेंगे तो जैसे कि देखो मुझे यहाँ पे कैमरे में दिख पा रहा है कि मेरा राइट हैंड रेज हुआ है। अगर मैंने अपना राइट हैंड रेज किया तो कैमरे में क्या हो जाएगा, लेफ्ट हैंड रेज होगा, क्योंकि हमारी इमेज ऐसे, ये ऐसे है तो हमारी इमेज ऐसे बन रही है, ठीक है ना कि ऐसे बन रही है, है ना। Which hand does your image raise? Now touch your right ear. Which ear does your hand touch in your image? Observe carefully, you will find that the mirror of the li-, right appears to be in the left and left appears to be in the right. Clear? अब कोई नई बात है क्या? ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, कोई नई बात नहीं है। Note that, note that only side are interchanged, the image does not appear upside down. सिर्फ साइड चेंज होती है, इमेज उल्टी नहीं होती। पता नहीं, पता चले कि हमारा सर नीचे दिख रहा है, पैर ऊपर दिख रहा है, तो ऐसा नहीं होता। सिर्फ राइट का लेफ्ट एंड लेफ्ट का राइट होता है। Now write down your name on a piece of the paper and hold it in front of the plane mirror. तो आपको वो सारी चीजें उल्टी दिखेंगी, है ना।
ए बी सी डी, आपने बचपन में ना एक सिमेट्री वाला चैप्टर किया होगा मैथ्स में, तो वहाँ पे क्या होता है कि मिरर इमेज बनाने के लिए कहते हैं, ठीक है। तो कभी-कभी या फिर मिरर, अ, जो इमेज की जगह चाहे आपसे ये ए बी सी डी लिखवा लेते थे, चाहे आपसे 1 2 3 4 डिजिट्स लिखवा लेते थे, या फिर कुछ, अ, पिक्चर्स होती थी, हाफ पिक्चर बना के देंगे और उसी के जैसा आपको हाफ पिक्चर बनाना होता था। That is called the mirror image, ठीक। तो यहाँ पे भी अगर आप मिरर इमेज की बात करोगे, ठीक है, तो देखो यहाँ पे सबसे पहले क्या है, अपनी इमेज देख रहे हैं, तो लेफ्ट का राइट एंड राइट का लेफ्ट हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, लेफ्ट का राइट एंड राइट का लेफ्ट। नाउ अब यहाँ पे देखो ये क्या है, एन एम्बुलेंस। अक्सर आपने एम्बुलेंस पे ये लिखा देखा होगा, दिस इज एम्बुलेंस, बट कैसा लिखा हुआ है, उल्टा लिखा हुआ है। लेकिन आप अगर इसके सामने मिरर ला के रख दो ना तो आपको क्लियरली एम्बुलेंस दिखाई देगा। बट ऐसे लिखने के पीछे का रीजन क्या है, आपको पता है कि एम्बुलेंस में क्या होता है, ठीक है, जो बहुत क्रिटिकल लोग होते हैं उनको घर से हॉस्पिटल लेके जाया जाता है, ठीक है। अब देखो बहुत ट्रैफिक होगा, सबको घर जाने की जल्दी होती है, सब एकदम स्पीड में गाड़ी चलाते हैं, लेकिन अगर किसी को एम्बुलेंस दिख जाएगा तो वो क्या करते हैं, स्पेस दे देते हैं, क्योंकि यहाँ पे किसी की जान का सवाल है, ठीक है। हम तो घर पहुंच जाएंगे देर सवेर, बट अगर हॉस्पिटल नहीं ले जाया गया तो इनको बहुत देर हो जाएगी, ठीक है। तो क्या किया जाता है कि एम्बुलेंस अगर सीधा सीधा लिखा होगा तो मिरर में हम देखते हैं कि अच्छा हमारे पीछे कौन सी कार है, हमारे पीछे कौन सी कार है, ठीक है। तो एम्बुलेंस अगर उल्टा लिखा है तो मिरर में हमको कैसा दिखेगा, सीधा एम्बुलेंस दिखेगा। इवन आपके बुक में जो एम्बुलेंस लिखा हुआ है, मिरर लाके आप छोटा सा मिरर में चेक करोगे तो भी आपको क्लियर एम्बुलेंस यहाँ पे नजर आएगा। तो मिरर में अगर हमें क्लियर एम्बुलेंस दिखेगा तो हम जल्दी जगह दे देंगे। अगर यहाँ पे सीधा सीधा एम्बुलेंस लिखा होता तो मिरर में वो हमें कैसा दिखता, उल्टा दिखता। और अगर मिरर में वो हमें उल्टा दिखता तो हमें कंफ्यूजन हो जाता कि आखिरकार ये लिखा क्या है, और इतना टाइम किसी के पास नहीं होता कि वो बिल्कुल ऐसे बैठ के पढ़े कि इस पे लिखा क्या हुआ है, है ना, तो फिर बहुत देर हो जाएगी। तो इस वजह से ये क्या है, उल्टा लिखा जाता है, ताकि जो भी इंसान आगे है वो अपने मिरर में देखे कि पीछे कौन सी कार आ रही है, कौन सी गाड़ी आ रही है, तो उसको दिख जाए कि ये तो एम्बुलेंस है और वो उसको जगह दे दे, ठीक है, क्लियर है। तो इस वजह से ये उल्टा लिखा जाता है। How does it appear in the mirror, तो ये मिरर में कैसे दिखेगा, बिल्कुल सीधा दिखाई देगा मिरर में। अब देखो बूझो क्या कह रहा है, Boojho saw an ambulance on the road. He was surprised to see that the word ambulance in front was written in this strange manner. तो वही था जो ऊपर लिखवाया था, एंड क्या उसके पीछे का रीजन है वो भी मैंने आपको बता दिया है। Now, can you now understand why the word ambulance is written in figure this? Yes. When the driver of a vehicle ahead of the ambulance look in his or her rear view, मिरर, ठीक है। He she can read ambulance written on it and give way to it, and it is the duty of the everyone to us to allow an ambulance to pass without blocking its way. चाहे कितना ट्रैफिक हो, ठीक है, चाहे ट्रैफिक लाइट जल रही हो, रेड लाइट जल रही हो, तो भी एम्बुलेंस को अलाउ होता है कि वो जा सकती है if there is a patient, और अगर वो किसी पेशेंट को लेने जा रही है तो उस केस में, ठीक। You might have observed that in the side mirror of the scooter or a car, the image of all the object appears smaller than the object themselves. Have you ever wondered why it is so? तो अगर कभी आप आपने कि कोई चीज़ नोटिस की होगी, मान लो आप स्कूटी से जा रहे हो, आप कार से जा रहे हो, तो जो साइड मिरर होता है उस छोटे से मिरर में आपको पूरी की पूरी पीछे की रोड दिख जाती है एंड आपको ये दिख जाता है कि इस रोड पे कितनी कार है, कितनी बसेज है, कितनी ट्रक है, इवन छोटे से मिरर में। तो ऐसा कैसे पॉसिबल है, जबकि जो हमारे घर में मिरर लगा होता है उसमें बहुत दूर का डिस्टेंस नहीं दिखता है, है ना, और उसमें छोटी छोटी इमेजेस भी नहीं दिखती, जिसका जितना साइज होता है उसी साइज में हमको नजर आता है। बट कार में छोटी सी इमेज होगी, ठीक है, पीछे का पूरा दिख जाएगा, ये पता चल जाएगा कि कौन सी कार हमसे कितनी दूर है, कौन बिल्कुल पास आ रही है। लेकिन ऐसा हमारे घर के मिरर में नहीं होता। तो क्या ये दोनों मिरर अलग अलग हैं? यस। क्या ये दोनों मिरर अलग अलग हैं? यस, ये दोनों मिरर अलग अलग होते हैं। जो हमारा घर का मिरर है that is the plane mirror, but यहाँ पे दूसरा मिरर यूज किया जाता है, ठीक। सबसे पहले आप मुझे कमेंट में बताओगे कि व्हीकल में कौन सा मिरर यूज किया जाता है फ्रंट पे। यस, तो देखो playing with spherical mirror. Spherical mirror में दो टाइप के मिरर के बारे में हम पढ़ते हैं, एक पढ़ते हैं हम कॉन्केव मिरर और एक पढ़ते हैं हम कॉन्वेक्स मिरर। एंड इनकी यूजेस बहुत इंपॉर्टेंट है। आप टेंथ में ट्वेल्थ में चले जाओगे तो भी ये चैप्टर रहता है आपका। यूजेस पूछे जाते हैं स्फेरिकल मिरर के, यानी कि कॉन्वेक्स मिरर के एंड कॉन्केव मिरर के। क्लियर है? So playing with spherical mirror यहां से हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। प्लेइंग विद स्फेरिकल मिरर यहां से हम प्रोसीड करेंगे इन नेक्स्ट क्लास। अभी तक जितना हमने पढ़ा है आई होप कि सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। इसके बाद भी कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपको आंसर मिल जाएगा। ओके, सो बाकी की बातें will do in next class. तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Thank you so much.